इस वीडियो में हम contact form क्रिएट करना सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप। मान लो आपकी website पर कोई विजिटर, कोई क्लाइंट या फिर कोई कस्टमर आता है और वो आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहता है आपके प्रोडक्ट के बारे में, तो वो कैसे आपसे वो क्वेश्चंस पूछ सकता है? तो उसका यही तरीका है कि आपकी website पर contact form लगाओ, ताकि जब भी किसी को आपसे कॉन्टैक्ट करना हो तो वो उस contact form के थ्रू आपसे कॉन्टैक्ट कर पाए। तो बहुत ही आसान है contact form को क्रिएट करना आपकी website पर। आपको सिर्फ तीन सिंपल स्टेप फॉलो करने हैं और आप contact form क्रिएट कर सकते हो आपकी website के ऊपर। तो चलते और देखते किस तरह से हम step by step contact form को क्रिएट कर सकते हैं अपनी website के ऊपर। तो स्वागत है आपका इस चैनल पे, मेरा नाम है सैयद सिद्दीक और आप देख रहे हो Digital Ventures. तो सबसे पहला स्टेप है कि हमें हमारी website के अंदर एक plugin इंस्टॉल करना है जिसके थ्रू हम contact form को क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए आपको आना है आपके WordPress के डैशबोर्ड के अंदर, और डैशबोर्ड के अंदर आने के बाद आपको जाना है प्लगइन्स के अंदर और यहाँ पे कर देना है add new. Add new करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है wpform और इस फर्स्ट वाले plugin को आपको कर देना है इंस्टॉल और एक्टिवेट। मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल और एक्टिवेट कर चुका हूँ अपनी website के अंदर, इसलिए यहाँ पे मुझे कोई ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा है, पर आपको यहाँ पे इंस्टॉल और एक्टिवेट का ऑप्शन नजर आएगा। तो आपको सिंपली दोनों स्टेप को फॉलो कर देना है। उसके बाद जैसे ही आप इस plugin को इंस्टॉल करेंगे, आपके नेविगेशन मेनू में यहाँ पे wpform का ऑप्शन आपको नजर आएगा, तो आपको उस पर कर देना है क्लिक। उस पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर add new का ऑप्शन नजर आएगा या फिर आपके पास क्रिएट अ न्यू फॉर्म बोल के एक बटन नजर आएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ add new. तो add new करने के बाद सबसे पहले आपको आपके contact form का नाम रखना होगा। तो हम यहाँ पे सिंपल इस contact form का नाम रख देते हैं कॉन्टैक्ट अस। उसके बाद यहाँ पे आपको फोर ऑप्शंस मिलते हैं contact form क्रिएट करने के। तो सबसे पहला आता है कि blank form, यानी कि आप blank form सेलेक्ट कर सकते हो और आपको जिस टाइप का contact form क्रिएट करना है आप वो blank form के थ्रू कर सकते हो, या फिर आप सिंपल फॉर्म यहाँ से सेलेक्ट करके सिंपल फॉर्म ऐड कर सकते हो, जिसमें फर्स्ट name, लास्ट name और email आईडी का ऑप्शन कुछ होंगे, उसे कहते हैं हम सिंपल contact form. उसके बाद आता है news letter sign up form. अगर आप साइन अप फॉर्म क्रिएट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको news letter sign up form create करना होगा, या फिर आप सजेशन फॉर्म क्रिएट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको सजेशन फॉर्म क्रिएट करना होगा। तो हम यहाँ पे स्टेप बाय एकदम स्क्रैच से इस contact form को क्रिएट करने वाले हैं, तो उसके लिए हम कर देते हैं ब्लैंक का contact form. तो यहाँ पर कर देना है इसको click, create a blank form. उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा। ये आपका contact form है जो कि अभी टोटली ब्लैंक है। अब यहाँ से आपको पूछेगा कि आप इस blank form में कौन से कौन से ऑप्शंस ऐड करना चाहते हो। तो हम सिंपल यहाँ पे सबसे पहले name का ऑप्शन ऐड करते हैं, तो सिंपली आपको name पर क्लिक कर देना है और ये name का ऑप्शन आपके blank form में ऐड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ऐड हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पे email का ऑप्शन भी ऐड कर देते हैं।
और यहाँ से paragraph टेक्स्ट का ऑप्शन भी ले लेते हैं, यानी कि मैसेज वो paragraph टेक्स्ट के थ्रू ही आपको लिख के सेंड कर सकता है। यहाँ पर हमारा contact form इस तरह से कुछ क्रिएट हो चुका है। अब आप चाहते हो कि paragraph टेक्स्ट का नाम चेंज करना है आपको, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे वो चेंज करने का ऑप्शन आपको नजर आ जाएगा। तो सिंपली हम इस टेक्स्ट को चेंज करके यहाँ पे लिख देते हैं मैसेज। और अगर आपको बटन का टेक्स्ट चेंज करना है तो सिंपली आपको बटन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको बटन का टेक्स्ट चेंज करने का ऑप्शन नजर आ जाएगा। तो हम यहाँ पे इसका टेक्स्ट चेंज करके कर देते हैं सेंड नाउ। उसके बाद हम सेकंड ऑप्शन देखते हैं नोटिफिकेशन, हम उस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नजर आते हैं, सेंड टू email एड्रेस और यहाँ पे फ्रॉम email एड्रेस। ये वो email एड्रेस है, यानी कि कोई आपको कांटेक्ट करता है आपके contact form के थ्रू, तो वो जो मैसेज वो सेंड करेंगे आपको, तो वो आपको कलेक्ट होगा आपके email आईडी पे, वो आपको रिसीव होगा आपके email आईडी पे। तो वो email आईडी यहाँ पे पूछता है कि आप किस email आईडी के थ्रू वो मैसेज को रिसीव करना चाहते हो और कौन से email आईडी के थ्रू आप मैसेज को सेंड करना चाहते हो, यानी कि आप जब रिप्लाई दोगे उस क्वेश्चन का तो आप कौन से email आईडी से रिप्लाई देना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको वो email आईडी डालनी है। तो यहाँ पे इनबिल्ट एडमिन की email आईडी ये लेता है, पर अगर आपको एडमिन के email आईडी से नहीं सेंड करना है कोई मैसेज तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पे चेंज करके दिखा देता हूँ। तो हमने ये email को दूसरी तरफ से कॉपी किया और यहाँ पे कर देते हैं इसे पेस्ट और यहाँ पर भी कर देते हैं पेस्ट, यानी कि हम रिसीव भी, यानी कि हम मैसेज रिसीव भी इसी email आईडी पे करेंगे और सेंड भी इसी email आईडी से करेंगे। उसके बाद आते हैं हम कंफर्मेशन के ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पे आपको आता है कंफर्मेशन में ये मैसेज यूजर के पास जाएगा, यानी कि जैसे वो आपका contact form फिल करके आपको सेंड करेगा तो उसके पास ये मैसेज जाएगा, थैंक्स फॉर कॉन्टेक्टिंग अस, ये मैसेज आएगा। तो यहाँ पर ऊपर आपको ऑप्शन नजर आता है कि आप ये मैसेज को कहाँ पर शो करवाना चाहते हो, यानी कि जो पेज पे उसने contact form आपका फिल करके आपको सेंड किया उसी पेज के ऊपर आप इस मैसेज को शो करवाना चाहते हो, या फिर आप कोई नया पेज ओपन करके वहां पर इस मैसेज को शो करवाना चाहते हो, या फिर आप किसी नए यूआरएल पे उसे रीडायरेक्ट करना चाहते हो। तो हम सिंपली जहाँ पर वो contact form फिल करके सेंड करेंगे हम वहीं पर उसे ये मैसेज दिखाना चाहते हो। तो हम यहाँ पे कर देते हैं मैसेज। तो यहाँ पे इस फॉर्म की सेटिंग हमारी होती है कंप्लीट, और यहाँ से इस फॉर्म को कर देना है आपको सेव। सेव करने के बाद यहाँ से आपको उसका कोड मिलेगा, यानी कि आप इस कोड के थ्रू भी किसी पेज के ऊपर इस फॉर्म को लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। तो अब हम इस contact form को किसी पेज के ऊपर ऐड कर कर देखेंगे कि ये वर्क करता है या नहीं करता है। तो आपको इसे किसी पेज के ऊपर ऐड करना होगा ताकि यूजर आपके पेज के थ्रू इस contact form को एक्सेस कर पाए और आपसे क्वेश्चंस कर पाए। तो हम यहाँ पर एक नया पेज क्रिएट करते हैं या फिर देखते हैं हमारे पास कॉन्टैक्ट का पेज है या नहीं। तो सिंपल यहाँ पे हम कर देते हैं ऑल पेजेस, और यहाँ पे हमारे पास एक कॉन्टैक्ट का पेज है तो हम इसे कर देते हैं एडिट।
तो इसी पेज के अंदर हम उस contact form को ऐड करेंगे। तो किसी भी पेज के अंदर आपको contact form ऐड करने के लिए उसे एडिट करना है और एडिट करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर प्लस का बटन नजर आएगा ऐड कॉलम का, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको wpform का ऑप्शन नजर आएगा, उसको आपको कर देना है सेलेक्ट और यहाँ पर आपके पास वो ऑप्शन आ चुका है। जो फॉर्म हमने अभी क्रिएट किया उस फॉर्म को हम यहाँ से कर देते हैं सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद सेलेक्ट करने के बाद वो कंप्लीट फॉर्म हमारे इस पेज के ऊपर क्रिएट हो जाएगा और उसके बाद आपको कर देना है सिंपली अपडेट। अपडेट करने के बाद हम इसको करते हैं व्यू पेज और देखते हैं क्या ये हमारे पेज के ऊपर ठीक से लगा है या नहीं। तो देखिए सक्सेसफुली ये contact form हमारे पेज के ऊपर क्रिएट हो चुका है। अब हम कोई मैसेज सेंड करके देखते हैं क्या वो प्रॉपर हमारे ईमेल आईडी पे जाता है या नहीं। तो यहाँ पे हमने डेमो मैसेज टाइप किया है, this is the test message, और हमने कॉन्टैक्ट डिटेल भी यहाँ पे डाल दी और उसके बाद हम कर देते हैं सेंड नाउ। तो यहाँ पे हमारे पास थैंक यू मैसेज लिखकर आ चुका है, thank you for contacting us. तो यानी कि हमारा मैसेज सक्सेसफुली सेंड हो चुका है इस website के एडमिन को। तो अब हम हमारे ईमेल आईडी पर जाते हैं, जो ईमेल आईडी हमने इस फॉर्म को क्रिएट करते वक्त डाली थी। तो अब हम उस ईमेल आईडी को चेक करते हैं क्या वहाँ पर मैसेज सक्सेसफुली रिसीव हुआ है या नहीं। तो मैं यहाँ पर वो ईमेल आईडी ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए जो हमने ईमेल आईडी वहाँ पर इंटर की थी उस ईमेल आईडी के अंदर हम आ चुके हैं, पर यहाँ पर अभी कोई मैसेज आपको नज़र नहीं आ रहा है, शायद वो हमारे स्पैम फोल्डर के अंदर गया है। तो हम सिंपल स्पैम पर क्लिक करते हैं। तो देखिए सक्सेसफुली वो मैसेज हमें रिसीव हो चुका है। इसी में इसी नाम से हमने वो मैसेज को यहाँ पर सेंड किया था, इस ईमेल आईडी से सेंड किया था और हमारा मैसेज था this is a test message. तो सक्सेसफुली वो मैसेज हमारी ईमेल आईडी पर रिसीव हो चुका है, यानी कि सक्सेसफुली हमारा contact form क्रिएट हो चुका है हमारी website के ऊपर। अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर देना चाहते हो तो अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर देना चाहते हो तो आप वो कैसे दे सकते हो। तो सिंपली आपको इस ईमेल आईडी पर क्लिक करना है, तो यहाँ से आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। तो देखा आपने सक्सेसफुली हमने हमारी website के ऊपर contact form क्रिएट कर दिए। तो देखा आपने कितना आसान है contact form को क्रिएट करना, बस आपको तीन स्टेप फॉलो करने हैं और आप इजीली आपकी website पे एकदम स्क्रैच से contact form क्रिएट कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना ताकि आपकी आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।